हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारे channel all study news for you के एक नए वीडियो में। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में हम आप डिस्कस करेंगे, जिस टॉपिक का नाम है महंगाई पर निबंध। बहुत ही बार पूछा जाता है, यूपी बोर्ड हो या कोई भी बोर्ड हो, हर बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है महंगाई पर निबंध। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिएगा। आपको एक ट्रिक भी बताने वाला हूं इस वीडियो में, जिससे आपको निबंध लिखने और समझने दोनों में ही आसानी होगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन स्टूडेंट क्या करना होगा, अगर चैनल पर अगर हमारे नए हैं तो चैनल को पहले सब्सक्राइब तो करिए और घंटी के निशान को तो दबाइए, ताकि आपसे ऐसी वीडियो मिस ना हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको लिखना कैसे है। आपको लिखना हेडिंग वाइज हेडिंग है, जिस जिस हेडिंग में जो पैराग्राफ मैं बताऊंगा बस उतना आप लिखते चले जाएंगे तो आपको अच्छे नंबर अचीव हो जाएंगे। और ट्रिक मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। महंगाई पर निबंध। पहला आपको जो हेडिंग लिखनी है वो लिखना है प्रस्तावना। क्या? प्रस्तावना। ठीक है, प्रस्तावना में आपको लिखना है महंगाई ने साधारण मनुष्य की कमर को तोड़ ही रखा तोड़ कर रख दिया है। महंगाई ने साधारण मनुष्य की कमर को तोड़ रखा है। भारत में मूल्य वृद्धि एक नियमित कार्य है। कभी-कभी सरकार मूल्यों में वृद्धि कर देती है। मूल्यों में वृद्धि यानी पैसे की वृद्धि कर देती है, यानी जो हमारे मार्केट में सामान अवेलेबल है उसको महंगा कर देते हैं। कभी-कभी वस्तुएं बाजार से गायब हो जाती हैं, मतलब जो चीज हमें जरूरत होती है वो तो मार्केट से गायब ही हो जाती है। ठीक है, अर्थात वस्तुओं की कमी हो जाती है। लोग इसे कालाबाजारी से क्रय करते हैं, उन्हें उच्चतम मूल्य चुकाना पड़ता है। भारत की सरकार इसे रोकने का प्रयत्न करती है लेकिन इसमें सफल नहीं हो पाती है। भारत की सरकार इसमें प्रयत्न तो करती है कालाबाजारी में, बट इसमें असफल हो जाती है, सफल नहीं हो पाती है। इसलिए साधारण लोग लोगों पर महंगाई का बुरा असर पड़ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर प्रस्तावना हो गया। अब महंगाई के कारण, हर देखिए यहाँ पे हर जो हेडिंग है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत ही ध्यान से देखना है। अब दूसरा जो हेडिंग आपको लिखना है महंगाई का कारण। इसमें लिखना है आपको महंगाई के अनेक कारण है। कभी कभी वस्तुओं का उत्पादन बहुत कम होता है और यह लोगों की मांग मांग को पूरा नहीं कर पाती। जैसे हाल में अभी प्याज का दाम बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है, एग्जाम्पल बता रहा हूँ। तो ऐसा उसको खरीदने में अमीर अमीर व्यक्ति तो खरीद सकते हैं, लेकिन जो गरीब है वो नहीं खरीद पाता है। तो ये एक एग्जाम्पल है छोटा सा, तो समझ रहे होंगे आप मैं क्या कहना चाहता हूँ। महंगाई के अनेक कारण है। कभी कभी वस्तुओं का उत्पादन बहुत कम होता है और यह लोगों की मांग को पूरा नहीं कर पाती है। यह पूर्ति कम है, मांग बड़ी हो जाती है।
प्राकृतिक रूप से मूल्य बढ़ जाएंगे। विकासशील विकासशील जैस, देश जैसे भारत में हमें ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ता है। यानी हमारा देश तो भाई विकासशील देश तो है ही, लेकिन ऐसे भी देश में हमें ऐसा स्थिति का सामना करना पड़ जाता है। कभी कभी मूल्य बढ़ना आवश्यक होता है। यदि कच्चे सामान का मूल्य अधिक है तो उत्पाद लागत भी अधिक होगी, लेकिन अनेक अवसरों पर लोगों को दोषपूर्ण वितरण प्रणाली के कारण पीड़ित होना पड़ता है। वस्तु की कृत्रिम कमी का निर्माण किया जाता है। महंगाई का एक और भी कारण तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या है। ठीक है, महंगाई का एक कारण यह भी है कि तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या, यह भी हमारा एक कारण है। हमारा उत्पादन जनसंख्या के सापेक्ष समान रूप से नहीं बढ़ता, इसलिए वस्तुओं की मांग और पूर्ति के मध्य महंगाई एक वास्तविक घटना है। साधारण मनुष्य के रहने के ढंग का स्तर बढ़ रहा है। कभी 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 कमी भी मूल्य बढ़ने के कारण हो जाते हैं। ठीक है, यानी कभी कभी कमी यानी जो भी सामान की कमी पड़ जाती है और जनसंख्या तो ज्यादा है तो उस उस वस्तु का जो दाम है वो तो बढ़ जाएगा ही, तो ये भी एक कारण है। अब आगे का देखिए क्या है, आपको हेडिंग ये लिखना है, उत्पादन में वृद्धि। ठीक है, उत्पादन में वृद्धि। मूल्य वृद्धि को रोकने के लिए सरकार और जनता को उत्पाद की दर में वृद्धि करनी चाहिए। सरकार को कालाबाजारी करने वालों को कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए। कालाबाजारी यानी मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। कालाबाजारी यानी जो सामानों को खरीद लेते हैं ब्लैक में, यानी उसको सस्ते में खरीद के महंगे में बेचते हैं, वो होता है कालाबाजारी। या फिर वो बहुत सारा जो महंगा वस्तु होता है उसको सस्ते में बेचकर उसको अपने ही घर में रख लेते हैं और उसको देते नहीं दूसरों को, ताकि वो सबको मिले, उस क्योंकि सबका हक है वहां पे। तो ये होता है कालाबाजारी। उन पर जो सरकार को कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए। हमें ऐसी दुकानों की आवश्यकता है जहां अच्छे मूल्यों पर वस्तुएं उपलब्ध हों। सरकार का प्रत्येक प्रयास ऐसा होना चाहिए कि मूल्य वृद्धि पर लगाम लगाई जा सके। मूल्य वृद्धि समाज में अनेक कुकर्मों कुकर्मों की जड़ है, इसलिए मूल्य वृद्धि को नियंत्रण करना अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, अब आगे का जो मतलब यहाँ पे हेडिंग निकल के आ रहा है वो है भारत का सामाजिक वर्गीकरण। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, भारत का सामाजिक वर्गीकरण। भारतीय तीन श्रेणियों में वर्गीकृत हैं। सबसे ऊपर धनी लोग हैं, यह वे लोग हैं जिनके पास किसी वस्तु की कमी नहीं है। सबसे नीचे निर्धन लोग हैं, गरीब लोग हैं, इनके इनके पास पर्याप्त वस्तु की कमी होती है। इन दो श्रेणियों के मध्य मध्य में मध्यम श्रेणी होती है, जो हम लोग हैं। इस श्रेणी के पास बस इतनी ही इतना ही होता है।
कि वह अपना गुजारा कर सकें। यह ना तो अधिक धनवान होते हैं और ना ही आर्थिक निर्धन होते हैं। निर्भरता के अर्थ में मध्यम श्रेणी की स्थिति बद से बदतर हो जाती है, बदर हो चुकी है। इस श्रेणी के अधिकतर लोग नौकरी करने वाले होते हैं। उनको माह के अंत में निश्चित वेतन मिलना है, लेकिन मूल्य दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहे हैं। विभिन्न प्रकार के नए नए कर लगाए जा चुके हैं। इन करों को छुपाना मध्यम श्रेणी के लिए असंभव सा हो जाता है, क्योंकि जो मध्यम वर्ग के श्रेणी के होते हैं, जो गरीब होते हैं, वो इन चीजों को कैसे रोक सकते हैं, उनके उनके लिए यह असंभव हो सकता है। अब दूसरा देखते हैं पैराग्राफ, मध्यम श्रेणी की दशा। मध्यम मध्यम श्रेणी कार्यकर्ताओं की श्रेणी है जिन्हें अपनी योग्यता और स्वास्थ्य स्वास्थ्य को व्यवस्थित रखने के लिए अच्छे भोजन की आवश्यकता होती है। उन्हें दूध और फल मिलने चाहिए, लेकिन वर्तमान में दूध का मूल्य ही बावन रुपए प्रति लीटर से अधिक है। फल बहुत महंगे हैं, उन्हें तो मात्र धनी व्यक्ति ही खरीद सकता है। इसलिए मध्यम श्रेणी का व्यक्ति पोषक आहार पाने में असमर्थ है। रहने की उच्च लागत के चलते मध्य श्रेणी के लोगों के लिए सब कुछ असंभव है। यदि यह स्थिति रही तो यह श्रेणी अपनी स्थिति और स्तर को खो देगी। बेरोजगारी इस श्रेणी को प्रभावित कर चुकी है। ठीक है, और मध्य श्रेणी के लोगों की असंतुष्टि समाज के लिए खतरनाक है। इस श्रेणी के अधिकतर लोग शिक्षित हैं, वे वास्तविकता को समझते हैं। इतिहास हमें बताता है कि वे सदैव क्रांतियों के निर्माण करता रहे हैं। वह देश की परंपराओं के अभिभावक हैं अभिभावक हैं। समाज में उनका स्थान बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए इस श्रेणी की दयनीय दशा राष्ट्र के लिए हानिकारक है। ठीक है, अब जो लास्ट का हेडिंग यहाँ पे निकल के आता है स्टूडेंट, यही लास्ट लास्ट होता है वो जहाँ पे उपसंहार होता है। ठीक है, तो उपसंहार लिखने के बाद आपको इसमें क्या लिखना है, बहुत लास्ट हेडिंग है, ध्यान दीजिएगा। मध्य श्रेणी की दशा सुधरनी चाहिए, प्रतिदिन की आवश्यकता की वस्तुओं का मूल्य कम होना चाहिए, सरकार को निःशुल्क उपचार और शिक्षा की सुविधा देनी चाहिए, इस श्रेणी पर से करों का बोझ कम होना चाहिए, उनका वेतन उनकी आवश्यकता अनुसार होना चाहिए। यदि इन सुझावों पर कार्य किया जाए तो मध्यम श्रेणी की दशा में अवश्य सुधार आएगा। समाज में तेजी से बदलाव हो रहे इस श्रेणी के लोगों के लिए शीघ्र शीघ्र यानी जल्द से जल्द उसमें समं सामंजस्य करना कठिन है। ठीक है, सामंजस्य करना कठिन है। तो यहाँ पर खत्म होता है हमारा निबंध। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा।
और नहीं समझ में आया तो अब बात करते हैं ट्रिक की। ट्रिक को आपको करना यही है कि आपको कॉपी पेन लेना है और ये निबंध का जो है ऊपर हेडिंग लिख के इसमें पहले जो पहले यहाँ पे ऊपर आपको लिखना है महंगाई पर निबंध एक कॉपी पर, इसके बाद प्रस्तावना, महंगाई के कारण, ये सारे जो हेडिंग है वो आपको लिख लेने हैं। और आपने वीडियो तो देखा ही है, तो यहाँ पर आपको बस थोड़े थोड़े समझने जाने हैं और आपको एक खाली टाइम पे आपको समझना है कि महंगाई पर निबंध क्या हो सकता है और क्या मैंने इस वीडियो में देखा है। अगर एक बार अगर इस कंटेंट को आप समझ जाते हैं तो इस वीडियो का और कुछ अपने मन से अगर आप लिख देते हैं तो मैं गारंटी देता हूं कि अच्छे मार्क्स आप अचीव कर ही लेंगे। ठीक है स्टूडेंट, तो ये था हमारा ट्रिक छोटा सा। I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छा लगा होगा और वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत, धन्यवाद।